किसान जो बैठे हैं यहाँ पे धरना पे, उनको सही मूल्य मिले, उनकी ज़मीन का सही रेट मिले।
हम्म।
ज़मीन बपौती ज़मीन है, किसी का खरीदा हुआ ज़मीन है, हक है तो हक के लिए लोग लड़ रहे हैं।
हम्म।
कहते हैं मोदी सरकार की बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ।
हम्म।
आज बेटी को लेकर के खेत में बैठाए हुए हैं तो सरकार के नहीं जना रहा है।
हम्म।
सात दिन से हम लोग बैठे हुए हैं यहाँ।
अब और कितना बैठेंगी?
जब तक नहीं मेरा मुआवजा मिलेगा तब तक बैठेंगे।
देखिए, इस वक्त हम नारायणपुर मौज गांव में मौजूद हैं और तमाम किसान जो हैं वो धरने पर बैठे हैं। लगभग एक सप्ताह से अधिक हो गया, रेलवे ने इनके ज़मीन को अधिग्रहण कर लिया और उसके बाद ये तमाम जो किसान हैं, महिलाएं खास तौर पर आप देखिए काफ़ी संख्या में हैं, मगर Gunjan Singh भी यहाँ बैठे हैं धरने पर और लगातार नारेबाजी कर रहे हैं। इनसे बात करेंगे। आ, रेलवे ने इन तमाम किसानों की ज़मीन को अधिग्रहण कर लिया है, पुलिस प्रशासन भी खड़ी है, एक सप्ताह एक सप्ताह से अधिक हो गए, सरकार अब तक चैन की नींद सो रही है। गुंजन जी, इसे किस रूप में आप देख रहे हैं? क्या सरकार सुनना नहीं चाहती या देख के अंदेशा?
देखिए, सुनना तो पड़ेगा ही, क्योंकि इन सबों का ज़मीन गया है और ज़मीन बपौती ज़मीन है, किसी का खरीदा हुआ ज़मीन है, हक है तो हक के लिए लोग लड़ रहे हैं, बैठे हैं तो बैठना भी चाहिए।
हम्म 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 हम्म
और ऐसा नहीं होगा कि इन लोग का ज़मीन का सही रेट नहीं मिलेगा, मुझे ऐसा लगता है मिलना चाहिए।
हम्म
और जब तक ना मिले तब तक बैठे रहें लोग, हम लोग इनके साथ में हैं। और किसान अन्न के दाता होते हैं, अगर किसान ना होते तो हम लोग क्या खाते।
हम्म हम्म
रोड पे चलते रहते हैं, दौड़ते धूपते रहते हैं तो होटलें खोजने चलते हैं, कहाँ खाना मिलेगा भाई।
हम्म हम्म
जैसे गाड़ी में इंजन में चाहिए डीजल और पेट्रोल, उसी आदमी के चाहिए चावल और रोटी, इसके बिना जी ही नहीं सकता है, चाहे कितनों रुपया किसी के पास हो जाए।
हम्म। पर अब आगे की रणनीति क्या है? एक सप्ताह से अधिक हो गए, कई किसानों ने कहा कि फसलें भी हम लोगों की सब खराब कर दी गई, तो अब आगे की रणनीति क्या है?
कोर्ट से चल रहा है मामला और मुझे लगता है जल्द में ही हो जाना चाहिए।
हम्म हम्म
और क्योंकि इनका हक है और हक को कोई मार नहीं सकता, कोई छीन नहीं सकता है।
हम्म हम्म
अभी तो ये है, हम लोग दिन में आते तो हो सकता है कि मैदान भर देते पूरा, तो रात में आए हैं, किसी को पता ही नहीं कि हम आए हैं, तो डायरेक्ट आ गए।
हम्म हम्म हम्म।
तो इधर से ही जा ही रहते, सोचे कि यहाँ भी चलते हैं। आठ दिन से सब बैठे, मुझे आज ही पता ही चला कि सब महिला लोग बैठी हैं भाई, और सब बड़ बुजुर्ग गार्जियन सब धरना पे बैठे हैं। क्यों
आपको बुलाया गया या आप अचानक पहुंचे?
नहीं नहीं, बुलाने से हमको पता थोड़ी, कोई यहाँ से कॉल किए हैं, मुझे पता चला कि यहाँ लोग बैठे हैं, हमारे क्षेत्र में ऐसा कुछ हो रहा है, किसान सब धरना पे बैठे हैं।
हम्म हम्म
तो हम वारसलीगंज आए थे शहीद चंदन के यहाँ, भाई के यहाँ, तो फिर हम मुझे पता चला, हम सोचे यहाँ भी चलते हैं और चल कर के मिलते हैं सबसे।
हम्म। अच्छा, तमाम राजनीतिक दल किसानों की बात तो करते हैं, किसानों के हित की बात करते हैं, मगर जब इस तरह की परिस्थिति आती है तो मौन हो जाते हैं, चुप हो जाते हैं।
हम्म।
तो क्या समझे कि क्या वो केवल दिखावा है या फिर सरकार सच में कुछ करना चाहती है?
देखिए, क्या कौन करना चाहता है अलग बात है।
हम्म।
मैं ये कहना चाहता हूँ कि किसान जो बैठे हैं यहाँ पे धरना पे, उनको सही मूल्य मिले, उनकी ज़मीन का सही रेट मिले, ताकि उन लोग जो ऐसा नहीं कि मनमानी मांग रहे हैं लोग, जितना उचित होता है, जो रेट है वही रेट मिल जाए।
हम्म। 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 हम्म।
और काम जो चल रहा है इस पे कभी ज़बरदस्ती काम लगा दे रहा है, कभी कुछ कर रहा है, कभी दो, एक दो हज़ार फोर्स उतर जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जनता से बड़ा कोई नहीं है इस धरती पे।
हम्म।
हाँ,
Gunjan Singh किस तरह मदद करेंगे इन किसानों को?
हर तरह हर तरफ से जैसे इन लोग मदद चाहेंगे, अगर ऐसा बड़ा आंदोलन करने की ज़रूरत पड़ेगी तो उसमें भी हम हाजिर हैं और एक लाख का भीड़ कर देंगे उस दिन।
हम्म। हम्म।
हाँ, अगर ज़रूरत पड़ेगा तो उस दिन भी हम हाजिर हैं, पूरा क्षेत्र को एक जगह बुला देंगे।
हम्म। एक आध लाख का भीड़ खड़ा कर
हाँ, तब का तब का
क्या मांग क्या है और कब से धरने पर बैठी हैं घर छोड़कर?
सात दिन से।
सात दिन से।
हाँ।
कोई अधिकारी मिलने आए, बातचीत हुई, विचार विमर्श हुआ?
कोई नहीं मिलने आया, कोई नहीं आया।
कोई नहीं आया। क्या क्या मांग क्या है आप लोगों की?
मांग मेरा ज़मीन जा रहा है तो मेरा हक चाहिए, मेरा पैसा चाहिए।
सही उचित मूल्य मिले।
कितना कि, क्या आप लोग की कितना मोल आप लोग क्या मांग रहे हैं? मुआवजे के रूप में क्या कितना रकम क्या है?
मेरा मुआवजा चाहिए ना।
हम्म मुआवजा सरकार नहीं दे रही है,
नहीं दे रही है।
तो घर बच्चे को छोड़ के आप लोग यहाँ बैठी हैं,
यहाँ सब बाल बच्चा सब यही है,
और वो कहाँ गए राजीव जी?
बच्चे भी साथ है सर,
सब यही है, साथ
बच्चे भी साथ हैं।
बच्चे भी साथ है।
में।
करिए मैं हाँ
देखिए मेरी बेटियां भी सरकार सरकार चाहती है, कहते हैं मोदी सरकार की बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ।
हम्म हम्म
आज बेटी को लेकर के खेत में बैठाए हुए हैं तो सरकार के नहीं जना रहा है, तो आपका सरकार क्या सरकार महिला लोग करके आरक्षण और मदद क्या कर रहा है सरकार?
हम्म हम्म सात दिन से बैठी हैं, आप कितना बैठेंगी?
सात दिन से बैठे, सात दिन से हम लोग बैठे हुए हैं यहाँ।
जब तक मुआवजा नहीं मिलेगा
आप
जब तक नहीं
तब
और कितना
मिलेगा,
बैठी रहेंगी।
बैठेंगी?
जब तक नहीं मेरा मुआवजा मिलेगा तब तक बैठेंगे,
जब तक नहीं मिलेगा जब तक बैठेंगे।
हम्म
जब तक मुआवजा नहीं मिलेगा जब तक बैठेंगे।
चाहे कितना ठंड।
Gunjan Singh पर भरोसा है आप लोग की लड़ाई लड़ेंगे?
और भरोसा है तो है, लेकिन साथ देंगे, Gunjan Singh भरोसा करेंगे, क्योंकि मैं बिना बुलाए मेरे भाई आए हैं तो भरोसा तो है कि साथ दे सकते हैं।
हम्म हाँ हम्म भरोसा है,
भरोसा है, लेकिन प्रशासन पर नहीं भरोसा है, और नहीं Nitish Kumar पर भरोसा है, कभी नहीं, कभी नहीं उस पर भरोसा है।
प्रशासन पर नहीं है। अच्छा अच्छा, आप आप भी घर छोड़कर यहाँ बैठी हैं?
घर छोड़ के आए हैं, बच्चा के भी छोड़ के आए हैं।
हम्म
हाँ, बगल के घर में सुता के आए हैं।
अच्छा, बगल के घर में सुता के आई हैं।
हाँ।
अच्छा, रात में आप लोगों को प्रशासन भी क्या तंग करता है, क्योंकि आप लोग सात दिनों से यहाँ हैं,
नहीं। नहीं, उसमें प्रशासन नहीं तंग करता है मेरे नहीं।
आप लोगों को नहीं हटाते यहाँ से? अच्छा,
हटाता नहीं है पर लाइन वगैरह सब काट दिया था
मगर टॉर्चर करता है, रास्ते
हम्म
ऐसा।
में चलते हुए टॉर्चर करता है कि घर घूर के जाओ। तो हम सन बोलते हैं काहे किस किस लिए जाएंगे, अपना हकदार न मांगने जा रहे हैं।
हम्म
सही बात
हैं?
कोई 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 अधिकारी आप लोगों से बात करने अब तक नहीं आया?
नहीं,
चलिए, Gunjan Singh तो पहुंचे हैं, किसान काफ़ी संख्या में यहाँ पर हैं और ख़ासतौर पर महिलाओं को आपने सुना क्या मांगे हैं। खैर, आगे सरकार क्या इन तमाम किसानों की बातें सुनेगी या इसी तरीके से मौन बैठी रहेगी? हम तमाम तस्वीर लगातार अपडेट करते रहेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।